कोश्चन 11 में क्या गिवन है In how many ways can the letters of the word permutation be arranged if the words आपका letter क्या दिया हुए, word क्या दिया हुए, permutations ठीक है अब इसमें पूचा है कि इनको कैसे arrange करें, कितने letters बन सकते हैं अगर word start हो रहा है P से और end हो रहा है S पे यानि P और S हमने fix कर दिये तो कितने letter बच गए है हमारे पास एक, दो, दी, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस दस letter बिटा ठीक है तो हमारे पास 10 letter sign between इनमें से कौन से repeat हो रहे है जहां से लेको E repeat नहीं हो रहा है R repeat नहीं हो रहा है M repeat नहीं हो रहा है U repeat नहीं हो रहा है ठीक है T repeat हो रहा है T two times हो रहा है A नहीं हो रहा है I नहीं हो रहा है O नहीं हो रहा है N नहीं हो रहा है divided by 2 factorial clear solve कर लोगे इसे 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 factorial और नीचे 2 factorial directly cancel out बाकी सब को multiply कर लोगे आप का answer आ जाएगे हो उसमें बिटा multiply करने के लिए भी easy trick वही है कि अपने 0's बना देखो 5 for the 20 23 जा 60 66 जा 360 clear 360 यहां तब हो गया अब 10, 9, 8, 7 का 7, 8 जा 56 56 into 9 करोगे तो कितना जाएगा 5, 0, 4 ठीक है 5, 0, 4 और into 10 5040 अब 5040 into 360 करना है तो नम्बर नम्बर को multiply कर लो 504 into 36 0, 0 नहीं तो 6 for the 24, 2 carry 6, 0, 0, 2 6 for the 30 3 से किया, 3 for the 12 1 carry 1 इदर आगे, 3 for the 15 So, 4, 4, 1, 8, 1 So, 1, 8, 1, 4, 4 और 2, 0 इनके Clear? तो यह total number of words बन गया है जो पी से start होंगे S पे end होंगे बिटा Clear first part? यह पर फर्स को पहले कर लिया था Now, second part में क्या बोला है? All goggles are Together ठीके? तो goggles यहां पे कौन-कौन से हैं आपके A, E, I, O, U यह होते हैं तो पांचों goggles आ रहे हैं A, E, I, O, U पांचों goggles आ रहे हैं एक एक बार आ रहे हैं ठीके? तो पांच goggles हैं और हुने खोल रहे हैं एक साथ करकर होना है तो उनके लिए हमने पांचों के लिए पहले बना है मतलब पांचों को हम एक लेटर लेंगे विटा A, E, I, O, U यह पांच हो गए अब इनके अरावा कितने लेटर बच गए आपके? 7 P, R, M T, T और N, S यह 7 लेटर सौर बच गए आपके? ठीके? तो 1 प्लस 7 कितने हो गए? 8 फैक्टोरियल अब कौन? रिपीट कौन हो रहा है? T वाला तो 2 फैक्टोरियल इन्टू 5 फैक्टोरियल करेंगे क्योंकि यहां पे 5 आपस में भी आगे पीछे हो सकते हैं और डिफेरेंट हैं तो इन्टू 5 फैक्टोरियल फैक्टोरियल तो अब S.S.O. होगा पिटा हिए तो अब क्या देगा? 8 इन्टू 7 इन्टू 6 इन्टू 5 इन्टू 4 इन्टू 3 इन्टू 2 इन्टू 1 और नीचे 2 फैक्टोरियल फर्दर मुल्टिप्लाइब आए 5 फैक्टोरियल 5 इन्टू 4 इन्टू 3 इन्टू 2 इन्टू 1 तो कितना जाये गा? 2 फैक्टोरियल 2 इन्टू 1 ये 2 2 कैंसल अब हो गया? अगें 5 फोर्स आ 20 23 इन्टू 60 66 इन्टू 360 इन्टू 56 अब इन्टीनों को मुल्टिप्लाई कर लेंगे तो फाइन्ट आंसर हमारा आ जाएगा तो पहले हम 56 इन्टू 120 कर रहे हैं 56 इन्टू 12 तो ये आ जाएगा आपका 2 इन्टू 6 इन्टू 12 1 कैरी 25 इन्टू 10 11 1 से किया 56 आज जिस तो 2 7 और 6 अब इसको फुर्दर मुल्टिप्लाई करना है एक 0 बन के इसमें हो अब इसको 360 से मुल्टिप्लाई करना है तो 36 से 00 आपके 2 0 नीचे हो गए यहाँ पे तो 6 2 जा 12 6 7 जा 42 43 6 6 जा 36 40 3 से किया 6 3 7 जा 21 3 6 जा 18 तो 20 2 9 1 4 और 2 2 4 1 9 2 और 2 0 बेटा तो इतने नंबर ओफ वर्ड्स आपके बन सकते हैं अगर हम सारे बावल्स को एक साथ बोल रहे हैं कि एक साथ अकर कर रहे हैं तो Clear? Second part Now, third part में क्या बोला? Third part बहुत important है जहां से बेखो Third part में हमें बोला है कि there are always four letters between P and S कि P और S के बीच में हमेशा four letters होने चाहिए ये थोड़ा tricky है जहां से बेखो इसको Third part में कि P और S के बीच में four letters होने चाहिए तो ऐसे कितने combination आपके बन सकते हैं बिटा? बताओ P और S के बीच में four letters ठीक है? तो यानि P अगर first पर है तो S sixth पर होगा ठीक है? 12 letter total है? अगर P second पर है तो S seventh पर होगा P अगर third पर है तो S eight पर होगा P अगर four पर है तो S nine पर होगा P fifth पर है तो S ten पर होगा P sixth पर है तो S eleven पर होगा P seven पर है तो S twelve पर होगा उसके आगे नहीं हो सकता है क्योंकि फिर four letters आपके नहीं बचेंगे between ठीक है तो seven position seven possibility हैं आपके पास यह ची समझ में आई seven possibility clear और अब P और S क्या है अलग अलगे तो P और S अलगे तो यह S और P भी हो सकना था कि S पहले पे आता P six पे आता तो seven into two fourteen possibilities आपके पास पहले से अविलेबल हैं इनकी clear और बागी कितने numbers बचले 10 factorial ठीक है into two upon two factorial क्योंकि टी वाला जो repeat हो रहा था आपका तो seven into two fourteen तो यह possibility होई इनकी और के साथ साथ आपके दस factorial दाला दा numbers जो बनाए जा सकते थे clear तो इसका answer आजाएगा आपका seven into two fourteen हो गया और ten factorial और two factorial अमने first part में solve किया था that is one eight one four four zero zero clear सब्सक्राइब कर लेंगे तो final answer आजाएगा मारा यानि one eight one four four को आपको 14 से multiply करना है तो four four is a sixteen one carry four four is a sixteen one seventeen one four one's a four five four is a thirty two four one's a four three seven और one से किया तो same answer is one eight one four four so six eleven ten हो गया four seven eight fifteen one two so आपका answer आगे two five four zero one six double zero तो इतने number of words आपके बनाए जा सकते हैं आया समझ में बेटा अ आपके खार रिंगर esse घ statisticत और झां तो आपके चरा आपके घलón要 idiots